नमस्ते, मैं Durga Thakre, प्राथमिक शाला सुल्तानपुर से। आज के शैक्षणिक वीडियो में हम कक्षा तीन, विषय पर्यावरण का पाठ एक, डाल डाल पर ताल ताल पर के अंतर्गत जानवरों के बारे में जानेंगे। जानवरों के चलने, रहने, खाने का ढंग अलग अलग होता है। कुछ जानवर चलते हैं तो कुछ जानवर रेंगते हैं, कुछ हवा में उड़ते हैं तो कुछ तैरते हैं। कुछ जानवर हमारे साथ हमारे घर में रहते हैं, कुछ पानी के अंदर रहते हैं, कुछ जंगल में रहते हैं और कुछ जानवर के पंख होते हैं तो वहीं कुछ जानवर लंबी सी पूंछ धारण किए हो, होते हैं। आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही जानवरों का वर्गीकरण करेंगे। बात करते हैं उड़ने वाले जानवरों के बारे में, जिन्हें हम पक्षी भी कहते हैं। इनमें है बाज, तोता, कौवा, हंस, कबूतर, चिड़िया, मैना आदि जानवर। इनके पंख होते हैं जो इन्हें हवा में उड़ने में सक्षम बनाते हैं। वहीं बात करते हैं हम चलने वाले जानवरों के बारे में, तो इनमें आते हैं हिरन, बाघ, तेंदुआ, शेर, भालू, हाथी, लोमड़ी, जिराफ जैसे जानवर। आगे हम बात कर रहे हैं रेंगने वाले जानवर के बारे में, जिन्हें हम जंतु भी कहते हैं। इनमें प्रमुख रूप से हैं केचुआ, कछुआ, सर्प, मगरमच्छ आदि जानवर। वहीं फुदकने वाले जानवरों की बात करें तो प्रमुख रूप से हमें उदाहरण में मिलते हैं चूहा, गिलहरी, मेंढक, खरगोश जैसे जानवर। अब हम बात कर रहे हैं पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में। इनमें प्रमुख रूप से है मछली, मगरमच्छ, कछुआ, मेंढक, ऑक्टोपस, केकड़ा, सीपी जैसे जानवर। ज़मीन पर रहने वाले जानवरों की बात करते हैं तो उनमें आते हैं हिरन, शेर, बिल्ली, भैंस, गाय, बकरी, भालू, हाथी, लोमड़ी, जिराफ जैसे जानवर। जंगल में रहने वाले जानवर, जिन्हें हम जंगली जानवर भी कहते हैं, इनमें आते हैं प्रमुख रूप से तेंदुआ, हाथी, हिरन, शेर, भालू, लोमड़ी, जिराफ आदि जानवर। घर में रहने वाले जानवर, जिन्हें हम पालतू जानवर भी कहते हैं, इनमें आते हैं कुत्ता, भैंस, बकरी, गाय, बैल, भेड़ आदि जानवर। अब हम बात कर रहे हैं पूंछ वाले जानवर, जिनकी लंबी सी पूंछ होती है। उनमें प्रमुख रूप से आते हैं हाथी, चीता, बंदर, लोमड़ी, घोड़ा आदि जानवर। वहीं पंख वाले जानवरों की बात करें तो उनमें आते हैं चिड़िया, मोर, कौवा, कोयल, चील, हंस, कबूतर, मैना आदि जानवर। तो आज के वीडियो में बस इतना ही।